अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि Literary devices कौन कौन सी हैं और मैं आपको इसके बारे में कौन इसका कॉन्सेप्ट विद examples बताऊंगी। सो, सबसे पहले हम Literary devices को देखते हैं कि हमारे पास कौन कौन सी हैं। Simile, metaphor, personification, hyperbole, irony, symbol, imagery and Aliteration. तो सबसे पहले हम Simile को डिस्कस करेंगे कि Simile क्या होती है। Simile जो है ना वो दो डिसिमिलर थिंग्स को हम आपस में जब कम, आपस में कंपेयर करते हैं, ठीक है, लाइक और एज का वर्ड यूज़ करते हुए हम आपस में उनको कंपेयर करते हैं, उसे कहते हैं Simile. दोनों चीज़ें एक दूसरे से टोटली डिफरेंट डिफरेंट होती हैं, लेकिन हम ना मतलब कि किसी चीज़ को तशबीह देते हैं, इससे आ, मतलब कि हम तशबीह देना किसी चीज़ को उसे रेफ़र करते हैं तो मतलब कि उसे कहते हैं Simile. अब फॉर एग्जांपल देखिए, my daughter is like a doll, मेरी बेटी डॉल जैसी है, मतलब कि मैंने तशबीह दी है, ठीक है, लाइक का वर्ड यूज़ करते हुए, तो ये होती है Simile. नेक्स्ट है हमारे पास Metaphor. Metaphor क्या होता है? Metaphor का भी सेम यही कॉन्सेप्ट है कि हम मतलब कि दो डिस दो दो डिसिमिलर थिंग्स को आपस में कंपेयर करते हैं, वो भी चीज़ें दोनों आपस में डिफरेंट होती हैं, लेकिन इसमें हम लाइक और एज का वर्ड यूज़ नहीं करते, इसमें हम अपनी बात को डायरेक्ट बोलते हैं, डायरेक्ट बताते हैं कि my son is moon, मेरा बेटा चांद जैसा है, my daughter is is a doll, मेरी बेटी गुड़िया है। इसमें हम डायरेक्ट बोल रहे हैं, लाइक और एज का वर्ड यूज़ नहीं कर रहे। उसमें हम लाइक और एज का वर्ड यूज़ करते हुए तशबीह देते थे, इसमें हम डायरेक्ट बोलते हैं कि मेरा बेटा है, मेरी बेटी डॉल है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे पास अब Personification. Personification में क्या होता है? Personification में हम जो है ना वो ह्यूमन क्वालिटी जो है ना वो हम ह्यूमन क्वालिटी को नॉन ह्यूमन को देते हैं, ठीक है, मीन्स के लिविंग थिंग की क्वालिटी हम नॉन लिविंग थिंग को देते हैं जो कि पॉसिबल नहीं है, ठीक है। नॉन नॉन लिविंग जो चीज़ें होती हैं वो तो नहीं ना हिल हुल सकती, तो इस तरह से है ये। सो फॉर एग्जांपल हमारे पास है stars are dancing on the sky. अब स्टार्स जो है वो नॉन लिविंग है और डांसिंग जो है ये क्या है, ये ह्यूमन क्वालिटी है, ठीक है। अब स्टार्स जो हैं वो डांस तो नहीं ना कर सकते, तो ये उसे क्वालिटी दी, दी गई है, तो ये आती है Personification. नेक्स्ट है हमारे पास Hyperbole. Hyperbole होती है कि बात को बहुत ही बढ़ा चढ़ा कर बताना, बहुत ज़्यादा ना एग्जैजुरेट करना, मतलब कि इफ़ेक्टिव बनाती है ये हमारे कम्युनिकेशन में, बहुत ज़्यादा मतलब कि इफ़ेक्ट क्रिएट करती है इस तरह से ना। अब for example I will die if she ask me to dance, मैं मर जाऊँ, अगर उसने मुझे डांस का कहा तो मैं मर जाऊँगी, ये इस तरह तो नहीं ना होता, ये तो बहुत एग्जैजुरेट की जा रही है यहाँ पे बात। और दूसरी I am so hungry I could eat an elephant, कि मैं इतनी भूखी हूँ कि मैं एलिफेंट खा सकती हूँ, हम एलिफेंट तो नहीं ना खा सकते, तो ये भी बात को ना ये इसमें Hyperbole यूज़ हो रही है, बात को बहुत ज़्यादा एग्जैजुरेट किया जा रहा है इसमें अंदर। नेक्स्ट है हमारे पास Irony. Irony क्या होती है? Irony Irony वो होती है जो हम बोल रहे होते हैं ना, हमारा मतलब वो नहीं होता, हमारी इंटेंशन वो नहीं होती, और जो इन रिटर्न हमें जो आ, उनसे आंसर मिलता है ना, हम वो एक्सपेक्ट नहीं कर रहे होते। Let's suppose कि मैं कहती हूँ कि अगर आगे कहती हूँ कि मैं फ़ेल हो गई हूँ, तो मुझे इन रिटर्न आंसर मिलता है अपने घर वालों से कि तुम Oh wow you are so intelligent, ये वो। अब मुझे, मैं तो उनसे ये एक्सपेक्ट ना कर रही थी कि वो मुझे आगे से इस तरह कहेंगे कि तुम इंटेलिजेंट हो। मुझे तो यही था कि वो मुझे डांटेंगे कि तुम क्यों फेल हुई हो, तुमने पढ़ा नहीं था, ब्ला ब्ला ब्ला। तो इस तरह जो हम आगे से हमें ये मुझे जो आंसर मिला है ना उनसे कि wow you are so intelligent, means ये Irony है। Irony किस तरह से ये मुझे टॉन्टिंग वे में वो मुझे मेरी बात का जवाब दे रहे हैं, तो ये होती है Irony. नेक्स्ट है हमारे पास सिंबल। सिंबल क्या होता है? सिंबल कुछ भी हो सकता है। अब जैसे राइटर्स जो हैं वो अपनी पोइम्स में, अपनी स्टोरीज़ के अंदर वर्ड्स यूज़ करते हैं, स्नेक का, ब्लैक का, रोज़ का, तो पावर का, पावर का या डिक्टेटर का वर्ड यूज़ किया जाता है, ठीक है। अब सिंबल कुछ भी हो सकता है, सिंबल एनिमल का भी हो सकता है, सिंगल प्लेस सॉरी सिंबल प्लेस का भी हो सकता है, थिंग का भी हो सकता है, कलर का भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। फॉर एग्जांपल हमारे पास है रोज़। रोज़ हम सिंबल क्या होता है? ब्यूटी का होता है, ठीक है। ब्लैक किसका सिंबल होता है? डेथ का होता है। स्नेक किसका सिंबल होता है? इविल का होता है। इस तरह हमारे पास बहुत ज़्यादा ना पावर या डिक्टेटर, इस तरह के जो सिंबल्स होते हैं ना, बहुत ज़्यादा सिंबल्स होते हैं जो हम यूज़ करते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास Imagery. Imagery क्या होता है? Imagery वो वर्ड्स होते हैं, ऐसे वर्ड्स होते हैं जो ऑथर जो है ना वो हमारे ना ऐसे वर्ड्स यूज़ करता है कि हमारी जो सेंस हमारी जो सेंस होती है ना उसको अपील करते हैं, ठीक है। जो ऑथर्स हैं वो ऐसे वर्ड यूज़ करते हैं जो हमारी सेंसेस को अपील करते हैं। वो वर्ड्स हमें महसूस होते हैं, हम इमेजिन करते हैं, वो मतलब कि वो वर्ड्स यूज़ कर रहे होते हैं तो ना हम इमेजिनेशन में चले जाते हैं कि हाँ ऐसे हो रहा होगा, इस तरह से होगा या उस तरह से होगा। तो इसकी एग्जांपल आप देखें, जब आप इसको पढ़ेंगे तो आप खुद आपके ना माइंड में एक इमेज क्रिएट हो जाएगी, ठीक है। सो नेक्स्ट है हमारे पास Aliteration. Aliteration क्या होती है? Aliteration जो होती है वो रेपिटेशन होती है, मतलब कि रेपिटेशन को यूज़ करते हुए जो साउंड कॉन्सोनेंट साउंड्स होते हैं ना, कॉन्सोनेंट साउंड्स वो होते हैं जो हम वॉवल्स को निकाल के ना जो बाकी बचते हैं ना, मतलब कि ए ई आई ओ यू को निकाल के जो बाकी वर्ड्स बचते हैं उसे कहते हैं कॉन्सोनेंट साउंड, ठीक है। अब हमारे पास इसकी एग्जांपल है the soul select her own society. अब देखें इसके अंदर जो वर्ड एस है वो बार बार यूज सो वो बार बार यूज़ हुआ है, तो ये होती है Aliteration. अगर आपको इससे रिगार्डिंग अगर आपको इससे रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और इन Literary devices से रिलेटेड मैंने अलग अलग videos बनाई हैं, आप वो गो थ्रू कर सकते हैं। अगर आपको कुछ समझ नहीं आ रही तो आप मुझसे पूछें। एंड thanks for watching. अगर आप इससे पहले मेरे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.